हेलो गाइस, भार्किया WWE सुपरस्टार दग्रेट खली ने मोजुदा समय में रेसलिंग से रिट्रायमेंट लिया है। बता दे, जब दग्रेट खली ने WWE में टैप्यू किया था तो उनका काफी दबदबा देखने को मिला था। यही नई दग्रेट खली WWE में टैप्यू के बाद The Undertaker जैसे कई बड़े सुपरस्टार्स को हराने में कामियाब रही थी। दग्रेट खली अपने करियर के दड़ान कुछ ऐसे सुपरस्टार्स को भी हरा चुके हैं चोकि मौघुन्धा समय में WWE के सबसे बड़े स्टार्स में से एक बन चुके हैं। SmackDown के एक ऐपिसोड के दोरान देखने को मिला था। इस मैच में खली ने रे मिस्ट्रियो को पूरी तरह डॉमिनेट करते हुए हडाया था। दोनों सुपरस्टार्स के बीच यह मैच साल 2012 में स्मैकडाउन के एक एपिसोड के दोरान देखने को मिला था। और मैकेंटायर इस मैच में खली को ज़्यादा टक्कर नहीं दे पाये थे। अंत में दग्रेट खली ने डू मैकेंटायर को अपना फिनिशर देते हुए मैच जीट लिया था। नमबर दो पर हैं कोडी रोड्स यह मैच अप्रिल 2012 में स्मैकडाउन के एक एपिसोड के दोरान देखने को मिला था। कोडी रोड्स ने इस मैच में दग्रेट खली को थोड़ी टक्कर जरू दी थी, हलाकि इस चीज़ का खली पर ज्यादा आसर नहीं हुआ था। और उन्होंने अंत में कोडी को अपना फिनिशिंग मूव देते हुए मैच जीट लिया था। नमबर एक पर हैं जॉन सीना, इन दोनों सुपरस्टार्स के बीच 2007 में सेटरड़े नाइट मैन इवेंट में मैच देखने को मिला था। इस मैच में खली ने सीना की बूरी हालत करने के बाद उनकी छाती पर अपना पैर रखकर उन्हें पीन करते हुए बहुत बड़ी जीत हासिल की थी। तो ग्रेट खली के सचे फैन हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे।